नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर आज के डेट में इसराइल ईरान के अंदर घुस के अपने टारगेट को हिट कर सकता है तो उसके पीछे का वजह है कि इसराइल अपने defence रिलेटेड मैटर में खूब पैसे खर्च करता है और साथ में कॉन्टिन्यूअसली अपने defence इक्विपमेंट्स को अपग्रेड करता रहता है। या अगर हम और भी दुनिया के अलग अलग ग्लोबल सुपर पावर देशों को देखेंगे तो उन सभी देशों का जो defence है वो काफी मजबूत है और इसके पीछे का वजह है कि वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब पैसे खर्च करते हैं और साथ ही रेगुलर अपडेट करते रहते हैं अपने defence इक्विपमेंट्स को। जहां तक बात किया जाए भारत के बारे में तो साल 2014 से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत दुनिया भर के बेहतरीन defence इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप भारत में आए और यहाँ के defence मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के साथ कोलैबोरेट करके चीजों को डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर करें। इसी बीच फ्रांस की एक बहुत ही बड़ी कंपनी है thales, जो कि भारत की adani defence के साथ कोलैबोरेट करके 70 mm रॉकेट्स को प्रोड्यूस करेंगे। जितने भी लोग हमारे बीच जियोपॉलिटिकल न्यूज को पढ़ते हैं और समझते हैं उनको ये बात मालूम है कि आपको रिस्पेक्ट तभी मिलेगा जब आप मजबूत रहेंगे। अगर आप आदर्शवादी रहेंगे और मजबूत नहीं रहेंगे या किसी भी तरीके से अपने देश का defence को इन्हेंस नहीं करेंगे तो आप भूल जाइए कि कोई भी देश आपको रिस्पेक्ट करेगा। आज के डेट में यूएस का लगभग 800 से भी अधिक मिलिट्री बेसेस है दुनिया के अलग अलग देशों में और यूएस के फॉरेन पॉलिसी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है उसका defence एक्सपोर्ट। कहने का मतलब है कि अगर यूएस किसी भी देश के साथ अपने नजदीकी को बढ़ाता है तो उसका एक जो सबसे बड़ा प्राइम फोकस होता है वो ये होता है कि वो उस देश को बढ़ चढ़कर वेपन्स बेचे। तो कहने का मतलब है कि defence एक्सपोर्ट भी एक बहुत बड़ा मार्केट है और यहां से भी खूब पैसे बनाए जाते हैं। जहां तक हम बात करें भारत के बारे में तो साल 2023-24 में हम लोगों ने जो defence इक्विपमेंट्स एक्सपोर्ट किए वो 2.5 बिलियन किए, जो कि अमाउंट अपने आप में काफी कम है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इस चीज को हम वैल्यू नहीं देंगे। आप किसी भी फील्ड के रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बारे में बातें कर लें तो उसमें खूब पैसे लगते हैं और भारत इतना बड़ा देश है कि ये किसी भी सरकार के लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज होता है कि वो किस हिस्से से पैसे काट के अपने कौन से रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्ट करे। तो जितना चीजें ऊपर से आसान दिखती है उतना एक्चुअली होता नहीं है। तो यहां से भी हमें समझना चाहिए कि अगर हम आज के डेट में defence रिलेटेड मैटर्स में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो चांसेस काफी हाई है कि इसका जो आउटपुट रहेगा वो हमें काफी अच्छा मिलेगा। thales कितनी बड़ी कंपनी है हम इसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन जून के महीने में जो thales और adani defence के साथ पैक्ट साइन हुआ है इसमें प्राइमरीली हम फोकस करेंगे 70 mm रॉकेट्स बनाने के लिए। अब 70 mm रॉकेट्स के बारे में अगर आप बात करेंगे तो ये काफी इफेक्टिव रॉकेट्स होता है जो कि एक रियल वॉर में काफी अच्छा डैमेज करता है, या ओवरऑल हम समझ ले कि ये एक ऑल वेदर रॉकेट होता है जो अपने पर्पस को खूब अच्छे से फुलफिल करता है। और जहां तक बात किया जाए कि ये 70 mm रॉकेट्स किस हेलीकॉप्टर में यूज होगा तो वो होगा रुद्र में और दूसरा होगा प्रचंड में। जहां तक बात किया जाए रुद्र हेलीकॉप्टर का तो रुद्र हेलीकॉप्टर ध्रुव का एक वेपनाइज्ड वर्जन है। कहने का मतलब है कि ध्रुव हेलीकॉप्टर एक मल्टीपर्पज हेलीकॉप्टर है जिसका इस्तेमाल प्राइमरीली हमारे फोर्सेस को एक जगह से लेकर दूसरे जगह मूव करवाने के लिए होता है या किसी भी डिजास्टर मैनेजमेंट के सिचुएशन में होता है, या यूं कह ले कि ध्रुव हेलीकॉप्टर वो सारा काम कर सकता है एक्सेप्ट वो एक कॉम्बैट हेलीकॉप्टर में नहीं आता है। तो हमें समय के साथ ये रियलाइज हुआ कि हमें एक कॉम्बैट हेलीकॉप्टर भी चाहिए। तो जब हम ध्रुव हेलीकॉप्टर को एक कॉम्बैट हेलीकॉप्टर में ट्रांसफॉर्म करते हैं तो वो बन जाता है रुद्र। और इसके बारे में कहा जाता है कि ये काफ़ी इफेक्टिव है और ये हाई ऑल्टीट्यूड में फ्लाई करता है और जो इसका पर्पस है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से ये फुलफिल करता है। और साथ में अगर हम बात करें प्रचंड के बारे में तो ये देख के ही समझ में आता है कि ये एक कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है जिसमें दो इंजन्स लगते हैं और ये 5000 मीटर हाई ऑल्टीट्यूड से भी फ्लाई करता है, जो कि दुनिया का सिंगल मोस्ट हेलीकॉप्टर है जो कि इतने हाई ऑल्टीट्यूड से फ्लाई करता है। और फ्लाई करते वक्त इसमें जो पेलोड कैपेसिटी भी होता है वो भी काफी अच्छा होता है। तो आप लमसम इसको कुछ इस तरीके से समझ लें कि ये हाई ऑल्टीट्यूड में भी ऑपरेट करता है और ये जितना हाई ऑल्टीट्यूड में ऑपरेट करता है दुनिया का और कोई ऐसा हेलीकॉप्टर नहीं है जो इतने हाई ऑल्टीट्यूड में ऑपरेट करता है। और इसको भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है वो कंप्लीट तरीके से उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करता है। LCH का फुल फॉर्म होता है लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर और ये कंप्लीट तरीके से इंडियन मेड है। सो अगर हम इन शॉर्ट समझना चाहें तो आज के डेट में आप जितना अपने defence के रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे इन्वेस्ट करेंगे चांसेस उतना ही हाई है कि इन फ्यूचर इसका रिटर्न काफी अच्छा मिले। और साथ में एक एटमॉस्फेयर भी बनता है जहां पे अगर किसी भी तरीके से एक कंपनी आपके देश में आके इन्वेस्टमेंट करते हैं या अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप करते हैं तो इससे एक एटमॉस्फेयर बनता है जहां पे और भी देशों को ये लगता है कि भारत एक फेवरेबल देश है जहां पे उनको स्किल्ड लेबर मिलेंगे और साथ में गवर्नमेंट का सपोर्ट। और जहां तक हम बात करें thales के बारे में तो thales एक फ्रांस की कंपनी है और फ्रांस नेटो का one of the most important member है। और आज के डेट में thales दुनिया के 50 से भी अधिक देशों को अपने अलग अलग टाइप के defence इक्विपमेंट्स बेचता है। जब हम defence इक्विपमेंट्स सुनते हैं या सोचते हैं तो प्राइमरीली हमारे दिमाग में रॉकेट्स या वेपन्स या टैंक्स वगैरह आते हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि कम्युनिकेशन डिवाइसेस या कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम या सर्विलांस सिस्टम, ये सारे चीज़ भी defence का ही हिस्सा होता है। सो अगर हम लमसम समझना चाहें तो thales एक बहुत ही जायंट कंपनी है जिसके पास एक वास्ट एक्सपीरियंस है अलग अलग टाइप का defence इक्विपमेंट्स को मैन्युफैक्चर और प्रोड्यूस करने के लिए। तो अगर इसको हम बहुत ही लमसम समझना चाहें तो ये भारत के पर्सपेक्टिव से एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है और साथ में इसके कारण और भी अलग अलग देशों के जो बड़ी बड़ी कंपनीज रहेंगी उनके भी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और साथ में अगर किसी भी देश की इतनी बड़ी कंपनी अगर आपके देश में आके इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उस इन्वेस्टमेंट के पहले बहुत सारे मीटिंग्स होते हैं जहां पे अलग अलग फैक्टर्स को कंसिडर किया जाता है। उसके बाद जाके कोई देश या कोई कंपनी ये सोचते हैं या अग्री करते हैं कि हम आपके देश में इन्वेस्टमेंट या अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप करेंगे।
बाहर से इन्वेस्टमेंट आने का एक जो सबसे इंपॉर्टेंट कारण होता है वो होता है कि अगर आपके देश में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहेगी तो कोई भी देश आपके देश में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। तो अगर thales भारत में इन्वेस्टमेंट कर रहा तो ये बताता है कि भारत का जो पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर है वो अच्छा है और यहाँ पे जो ट्रांजिशन ऑफ पावर होते हैं वो भी काफ़ी स्मूथ तरीके से हो जाते हैं। तो मोर और लेस अगर इसको हम बहुत ही कंडेंस तरीके से समझना चाहें तो हमारे लिए काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है और हमें इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.